इसको हम लेडिस जैकेट और अपने तरह से किसी भी प्रजेक्ट में डाल सकते हैं आपको जिसमें अच्छा लगे बनाना भी बहुत यह असान है यह ग्यारा चेन का डिजाइन है यहां से यहां तक ग्यारा चेन है इसमें ग्याराँ चेन का डिजाइन है इसको अब हम स्टार्ट करते हैं बहुत ही सुन्दर डिजाइन बनेगा हम इसमें सिरफ इतना ही बताएंगे बाकी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं मैं सिरफ इतना दिखाऊंगे आपको यह हमने एक चेन बना ली दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस ग्यारा ग्यारा चेन का डिजाइन है और चार चेन हमने यह वाली बनानी है एक दो तीन चार जो हमने साइड में रखनी है वो चार चार चेन बनाई है और अंदर भी हमने चार चेन ही बनाई है अब ग्यारा और चार पंदरा चेन हो गई अब इसके बाद हम डिजाइन वह स्टार्ट करते हैं एक दो हमने तीन चेन ली और यहां से हमने पंदरा चो चेन बनाई है उसमें डबल क्रोशिया करना है एक बार हो गया दो ऐसे पंदरा डबल क्रोशिया करना है हमने करना हमने दो तो झाल झाल कर दो एक वी कर दो दो कर दो यह हमने 15 चेंग में 15 बार डबल क्रोश्या कर लिया इसके बाद हमने डिजाइन स्टार्ट करना है तीन रोका ही डिजाइन है यह वही तीन डो बार बार रिपीट होनी है अब फिर हमने तीन चेंग डाली एक दो और यह तीन अब हमने इसके साथ वाले में डबल क्रोश्या करना है अब यह जो चार चेंग वाला बार्डर है साइडों में डबल क्रोश्या का वो कर रहे है दो और ये तीन हो गई और ये चार हो गई ये हो गई चार एक जो हमने तीन चेन डाली और तीन बार हमने डबल कुरुशिया किया हो गई चार और इसके बाद हमने क्या करना है हमने चार चेन बनानी है एक दो तीन, चार, चार चेन बनाने के बाद हमने यहां से काउंट करना है, एक, दो, तीन, और यह चोथी चेन में हमने सिंगल कुरुशिया डालना है, इसके बाद फिर चार चेन डालनी है, दो, तीन, चार, फिर एक, दो, तीन, चोथी चेन में डबल कुरुशिया डालना है, और फिर लास्ट का जो बार्डर है इसमें डबल क्रोशिया हो जाएगा अब यह फर्स्ट रो थी अब सेकेंड रो फिर तीन चेन डालनी है एक, दो, तीन फिर ऐसे ही डबल क्रोशिया करना है एक बार तीन चेन डालके दो बार और यह तीन बार अब हमने क्या करना है दो चेन बनानी है एक, दो फिर हमने यहाँ पे यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करना है यह जो है यह पोर्शन यहाँ पे फिर हमने चार चेन बनानी है एक दो तीन चार फिर हमने इसमें सिंगल पुरुशिया करना है इसमें हमने सिंगल पुरुशिया करना है फिर दो चेन बनानी है एक दो और यह डबल पुरुशिया साइड में जो बार तीन बर और यह चार बर यह सेकेंड रो थी अब थर्ड रो में फिर तीन चेन और यह डबल पुरुशिया अब हमने कोई चेन नी डालनी और यह वाला पॉर्शन है बीच में जिसमें हमने चार चेन डाली थी इसमें हमने साथ बार डबल कुरुशिया करना है दो तीन चार पांच छे और यह साथ फिर हमने कोई चेन नी डालनी और इधर लास्ट में डबल कुरुशिया पांच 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 यह इस तरह से डिजाइन आएगा और इसको हम आगे एक्स्टेंट कर सकते हैं जितना हमें चाहिए उसका पांच के हिसाब से हम चेन डाल के बना सकते हैं और यह बहुत ही सुन्दर डिजाइन बनना है इस तरह से आएगा झाहिए झाहिए झाहिए